नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel पे स्वागत है। आज सफलता सीरीज के अंतर्गत हम 1857 के विद्रोह को डिस्कस करेंगे। आज की क्लास में 1857 के विद्रोह से जुड़े सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे। अगर आप police constable, SSC GD, RORO, लेखपाल, पेट, बिहार शिक्षक भर्ती या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपके एग्जाम में history से क्वेश्चन आते हैं तो क्लास आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। 1857 के विद्रोह से जुड़े हर एक पॉइंट को डिस्कस करेंगे कि भाई 1857 का विद्रोह क्यों हुआ, इसका कारण क्या था, प्रमुख केन क्या था, नेता, 1857 के विद्रोह से जुड़े प्रमुख किताबों, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। प्रीवियस ईयर में 1857 के विद्रोह से अगर कहीं से भी क्वेश्चन पूछा गया तो उसको मैंने आज की क्लास में शामिल किया है। तो वीडियो आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ। मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, पर हम कोशिश ना करें ये गलत बात है। देखिए ये टाइम है, इसी टाइम को आपको यूटिलाइज करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आपको और आपके माँ बाप का सपना पूरा होगा। तो चलिए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स बनाइएगा, कॉपी पेन लेकर बैठिएगा। 1857 का विद्रोह, आप सबको पता है कि 1857 का विद्रोह क्या हुआ, ब्रिटिश सरकार ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हुआ। तो देखो सबसे पहले 1600 में क्या हुआ, हमारे यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन होता है। ईस्ट इंडिया पर गठन होने के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आती है। जब भारत आती है तो ईस्ट इंडिया कंपनी का उद्देश्य था कि भाई भारत में हम क्या करें, व्यापार करें, व्यापार करके लाभ कमाएं। लेकिन जैसे धीरे धीरे भारत की स्थिति को देखते हैं, भारत के राजाओं की हालत को देखते हैं, तो इनके मन में एक आकांक्षा होती है कि भारत में हम क्या कर सकते हैं, शासन कर सकते हैं। क्योंकि भारत के राजाओं में एक एकता नहीं थी, एक संगठन नहीं था, वो आपस में ही लड़ते रहते थे, एक दूसरे के साथ मित्रता नहीं थी, एक दूसरे के साथ हमेशा लड़ते झगड़ते रहते थे। तो इसका अंग्रेजों ने फायदा उठाया। सबसे पहले 1757 में प्लासी का युद्ध, प्लासी के युद्ध से अंग्रेज क्या होते हैं, किंग्स मेकर की भूमिका में आ जाते हैं। इसके बाद क्या होता है, 1764 का बक्सर का युद्ध। 1764 के बक्सर युद्ध के बाद अंग्रेजों ने क्या कर लिया, बंगाल में अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया था। तो 1757 से लेकर 1857 तक 100 वर्ष में ऐसा क्या हो गया कि भारतीयों के मन में इतना ज्यादा विद्रोह उत्पन्न हो गया कि वो एक विद्रोह उत्पन्न हो गया, बहुत ज्यादा आक्रोश हो गया, तो इसने एक विद्रोह का रूप ले लिया। 1857 का विद्रोह का सिर्फ एक तात्कालिक कारण नहीं था कि ब्राउन बेस बंदूक के स्थान पर इनफील्ड राइफल लेके आए, अन्य बहुत सारे कारण थे कि भाई जो डलहौजी की हड़प नीति तो वेलेजली की सहायक संति थी, तो कहीं आपका डाकखाना अधिनियम आता है, तो कहीं सती प्रथा का अंत करते हैं, कहीं विधवा पुनर्विवाह का एक्ट आता है। ऐसे बहुत सारी चीजें थी जिसने क्या कर दिया, धीरे धीरे भारतीयों के मन में एक आक्रोश की भावना उत्पन्न हो रही थी। इसी आक्रोश को आग में घी डालने का काम किया था 1857 को जो तात्कालिक कारण था। ब्राउन बेस बंदूक के स्थान पर इनफील्ड राइफल लेके आए। देखो जैसे क्या हो रहा है कि एक किसी के घर कृषक है तो हो सकता है उसका एक बेटा सेना में है, तो कृषक क्या होगा, कृषक सेना की भी समस्याओं को समझ रहा है और सेना का बच्चा कृषक की भी समस्याओं को समझेगा कि नहीं समझेगा। तो ऐसे 1857 के विद्रोह से बहुत सारे लोग जुड़ गए। लेकिन इसमें क्या हुआ था, कृषक वर्ग ने बहुत ज़्यादा व्यापक रूप से भाग नहीं लिया था, लेकिन कहीं ना कहीं लोगों के मन में असंतोष का भाव तो उत्पन्न हो रहा था। तो चलिए जानते हैं 1857 के विद्रोह का तात्कालिक कारण तो क्या था। भाई सबसे बड़ा तात्कालिक कारण क्या था? 1857 के विद्रोह का तात्कालिक कारण था ब्राउन बेस बंदूक के स्थान पर क्या लाए थे, एक नई राइफल लाए थे। पहले क्या होता था, ब्राउन बेस बंदूक का प्रयोग करते थे, उसके स्थान पर एक नई राइफल है इनफील्ड राइफल। अब इनफील्ड राइफल में क्या होता था कि अगर आप कारतूस को मुंह से खोलना पड़ता था, तो उस टाइम पे बात उठी कि अगर कारतूस जो खोलना पड़ता है मुंह से, उसमें गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है, और गाय और सुअर की चर्बी से हिंदू तथा मुस्लिम दोनों की धार्मिक भावनाएं आहत हो रही थी। तो ये बात पहले अब क्या हो गई, मंगल पांडे को पता चली। तो मंगल पांडे ने अपने अधिकारियों से पूछा कि भाई हमने ऐसा सुना है कि जो कारतूस आप हमें दे रहे हैं इसको मुंह से खोलना पड़ रहा है, इसमें गाय और सुअर की चर्बी लगी हो। उन्होंने कहा नहीं ऐसा तो कुछ नहीं, आपने गलत सुना, गलत अफवाह। लेकिन उसी टाइम पे क्या होता है, एक पारसी व्यापारी था जो पहले क्या करता था, कंपनी के साथ काम करता था। बाद में कंपनी ने किसी कारणवश उसको निकाल दिया, तो कंपनी से बहुत ज़्यादा नाराज था, उनसे बदला लेना चाहता था। उसने क्या किया, मंगल पांडे के पास आया, बोला जिस आप कारतूस का प्रयोग कर रहे हो पता है इसमें गाय और सुअर की चर्बी लगी है। मंगल पांडे ने कहा कि देखो पहले हमने ऐसा सुना था, मैंने अपने अधिकारियों से पूछा, उन्होंने कहा ऐसा नहीं है। तो उसने कहा मेरे साथ चलोगे? तो उसने कहा ठीक है। देखो बंगाल की एक फैक्ट्री में लेके गया, बंगाल के फैक्ट्री में उसको दिखाया कि देखो इस जगह पे गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसे मंगल पांडे ने इसको देखा, मंगल पांडे बहुत नाराज हो गए। उन्होंने क्या किया, 29 मार्च 1857 को अपने दो अधिकारियों की हत्या कर दी। तो मंगल पांडे कहाँ के सिपाही थे? तो मंगल पांडे पश्चिम बंगाल की बैरकपुर छावनी में, बैरकपुर छावनी के 34वीं नेटिव इन्फेंट्री के सिपाही थे। तो पहले क्रांतिकारी कौन था? मंगल पांडे, जिसने क्या कर दिया था, अपने अधिकारियों की हत्या कर दी। तो 1857 के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तात्कालिक कारण था ब्राउन बेस बंदूक के स्थान पर इनफील्ड राइफल लेके आए। लेकिन जब ये बात बहुत फैल गई तो फिर कैनिंग उस टाइम पर भारतीय गवर्नर जनरल था। 1857 के विद्रोह के समय कैनिंग क्या था, गवर्नर जनरल था। तो बहुत बात तक क्या हुआ, कैनिंग ने कहा कि अब हम इस कारतूस को वापस ले लेंगे। लेकिन क्या हुआ, तब तक ये बात बहुत ज़्यादा फैल गई, लोगों के मन में बहुत ज़्यादा असंतोष हो गया था। और उसने क्या किया, 1857 को विद्रोह का रूप ले ही लिया। सबसे पहले किसने किया था? मंगल पांडे ने। मंगल पांडे ने कब अपनी हत्या की थी? 29 मार्च 1857 को मंगल पांडे ने अपने दो अधिकारियों की हत्या कर दी थी।
अच्छा, मंगल पांडे निवासी कहाँ के थे? मंगल पांडे उत्तर प्रदेश के बलिया के निवासी थे। मंगल पांडे सिपाही कहाँ पे थे? पश्चिम बंगाल की बैरकपुर छावनी में। कौन से उसके नेता थे? तो 34वीं नेटिव इन्फेंट्री के नेता थे। अब जब मंगल पांडे ने अपने दो अधिकारियों की हत्या कर दी तो 8 अप्रैल 1857 को मंगल पांडे को फांसी दी गई। मंगल पांडे की फांसी की डेट डिसाइड की गई थी 10 अप्रैल, लेकिन अंग्रेजों ने क्या कर दिया, 2 दिन पहले ही फांसी की सजा दे दी। अब जैसे मंगल पांडे को फांसी की सजा, अब उस टाइम पे आज की तरीके व्हाट्सएप तो था नहीं, फ़ोन तो था नहीं कि तुरंत पहुंच जाए। तो धीरे धीरे क्या हुआ, मई में बात पहुंची मेरठ के सिपाहियों के पास। उन मेरठ के सिपाहियों को पता चला कि भाई जिस कारतूस का हम प्रयोग कर रहे हैं ना, इसमें तो क्या है, गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है। तो 9 मई 1857 को मेरठ में सेना की टुकड़ी थी जिसमें 85 भारतीय सैनिक थे। उन्होंने क्या कर दिया, इसके प्रयोग से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम इस राइफल का प्रयोग ही नहीं करेंगे। जब वह 85 सैनिकों ने राइफल के प्रयोग करने से इनकार कर दिया तो कंपनी ने उनको समझाने के बजाय, उनसे बात करने के बजाय उनको क्या कर दिया, 10 वर्ष की सजा दे दी। अभी 10 वर्ष की सजा की बात जैसे पता चलती है, बिल्कुल मेरठ में विद्रोह स्टार्ट हो गया। तो 1857 के विद्रोह का पहला केंद्र किसको बनाया गया? मेरठ को। मेरठ में सबसे पहले क्या हुआ, 9 मई को सैन्य टुकड़ी पर कार्रवाई की गई। देखो 1857 के विद्रोह की हमने डेट पहले फिक्स की थी, 31 मई को हमने फिक्स किया था कि भाई 31 मई 1857 को 1857 का विद्रोह प्रारंभ करेंगे। लेकिन 9 मई को जब मेरठ के सेना के टुकड़ियों के ऊपर इतनी कार्रवाई होती है तो अचानक से हमारा विद्रोह क्या हो जाता है, 10 मई 1857 को प्रारंभ हो जाता है। 10 मई 1857 को विद्रोह प्रारंभ कहाँ से होता है? मेरठ में। तो 1857 को विद्रोह का पहला केंद्र क्या बना? मेरठ बना। मेरठ से प्रारंभ होता है और 11 मई को जाकर क्या कर लेते हैं, दिल्ली में अधिकार कर लेते हैं। बहादुर शाह जफर को क्या कर लेते हैं, अपना नेता घोषित कर लेते हैं। ये तो आपके 1857 के विद्रोह के क्या हो गए कारण, कौन से? तात्कालिक कारण। लेकिन सिर्फ एक ये कारण नहीं था, इसके अलावा भी बहुत सारे कारण थे। तो कुछ अन्य कारणों के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। पहला कारण क्या था? लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति। डलहौजी ने क्या किया था, राज हड़प नीति लेके आया था। डलहौजी ने अपने भारत में क्या किया, 3 प्रकार की श्रेणियां डिवाइड की। पहली श्रेणी में तो उसने कहा कि एक स्वतंत्र रियासत होंगी, जो स्वतंत्र रियासत जिन्होंने कभी कंपनी से कोई मतलब नहीं रखा, तो उन्होंने कहा आप जैसे शासन करना चाहते हैं करते हैं। दूसरा उन्होंने कहा कि भाई जो राजा की अपनी कोई भी जैविक संतान नहीं होगी, जैविक संतान नहीं होगी तो अगर किसी को बच्चे को गोद लेना है, दत्तक पुत्र को गोद लेना है, तो आपको ईस्ट इंडिया कंपनी से अनुमति लेनी होगी। अगर आप कंपनी अनुमति दे दे तो आप गोद ले सकते हैं, अन्यथा नहीं ले सकते हैं। तो इससे बहुत सारे, जैसे आपका झांसी प्रभावित हो रहा था क्योंकि झांसी में रानी लक्ष्मीबाई ने अपने दत्तक पुत्र दामोदर राव को गोद लिया था। तो उन्होंने कहा कि जो आपको दत्तक पुत्र शासक नहीं बनेगा, आपको क्या करते हैं, कंपनी में मिला देंगे। तो सब बहुत सारे राजाओं को क्या हो रहा था, असंतोष उत्पन्न हो रहा था।
तीसरा उन्होंने कहा कि जो कभी ना कभी ब्रिटिश के अधीन है, जैसे आपकी बंगाल प्रेसिडेंसी हो गई थी, मद्रास प्रेसिडेंसी हो गई थी, बम्बई प्रेसिडेंसी हो गई थी, उनमें कहा कि उनमें डायरेक्ट नियंत्रण किसको हो जाएगा, कंपनी को हो जाएगा। ये डलहौजी की राज हड़पनी थी। इससे बहुत सारे राजाओं के मन में क्या हो रहा था, विद्रोह की भावना, असंतोष की भावना उत्पन्न हो रही थी। समझिएगा उस टाइम पे क्या होता, बम्बई का क्षेत्र, बम्बई ये भारत का क्षेत्र, ठीक है। अब बम्बई को पता है दहेज के रूप में कौन दे रहा है, पुर्तगाली। पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन का विवाह ब्रिटिश के राजकुमार चार्ल्स द्वितीय से हुआ और बम्बई क्षेत्र क्या मिला था, दहेज के रूप में। अब ब्रिटिश के चार्ल्स द्वितीय बोलते हैं हम क्या करेंगे बम्बई को, तो उन्होंने बम्बई को क्या कर दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी को किराए पर दे दिया। सोचिए उस टाइम पे हालत क्या थी, भारत क्षेत्र क्या है भारत का, बम्बई क्षेत्र किसका है, भारत का। दहेज में कौन दे रहा है, पुर्तगाली। किसको दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं, ब्रिटिश सरकार को। कंपनी किराए में किसको मिल रहा है, कंपनी को। उस टाइम पे ऐसी भारत की हालत हो रही, तो लोगों के मन में बहुत ज्यादा असंतोष, आक्रोश का भाव उत्पन्न हो रहा था। दूसरा क्या हो रहा था, बहुत सारे राज्यों को हड़प रहे थे, जैसे भाई जिस राज्य की कोई भी जैविक संतान नहीं थी उसको मिला रहे थे। ऐसे जबरदस्ती बहुत सारे राज्यों को हड़प रहे थे, जैसे आपके सतारा को हड़पा, रंगपुर को हड़पा, बघाट को हड़पा, संभल को हड़पा, करौली, सतारा, रंगपुर, बघाट, करौली, इन सबको हड़पा था। उसी में एक अवध किसी आधार पर नहीं हड़प रहे थे, तो उन्होंने क्या किया, एक आउट्रम की रिपोर्ट आउट्रम को भेजा, आउट्रम की रिपोर्ट को आधार बना के कहा कि अवध में बहुत ज़्यादा कुशासन है और अवध में कुशासन का आरोप लगा के हड़प को हड़प लिया। जब अवध को हड़प लिया तो उस टाइम पे अवध के नवाब कौन थे, अवध के नवाब थे वाजिद अली शाह। वाजिद अली शाह की पत्नी ही थी बेगम हजरत महल, जिन्हें महक परी के नाम से भी जानते हैं। महक परी ने क्या किया था, अपने अल्पवयस्क पुत्र बिरजिस कादिर को अवध का नवाब घोषित कर दिया था और स्वयं क्या हो गई थी, 1857 के विद्रोह में लखनऊ से शामिल हो गई थी। 1857 के विद्रोह में शामिल तो बहुत सारे नेता हुए थे, लेकिन सारे नेता क्या अपने अपने कारणों के लिए शामिल हुए थे। अब जैसे बेगम हजरत महल अपने बेटे को क्या करना, अवध का नवाब बनाना चाहती थी। रानी लक्ष्मीबाई चाहती थी कि मेरा बेटा दामोदर राव झांसी का राजा बने, वो झांसी को कंपनी में नहीं विलय करना चाहती थी। कानपुर से नाना साहब शामिल होंगे तो वो शामिल होंगे कि भाई हमारी पेंशन रुक गई इसलिए नाराज हैं। तो 1857 के विद्रोह का सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी कि किसी के भी एक निश्चित उद्देश्य नहीं था, सब अपने अपने उद्देश्यों के लिए शामिल होते। थर्ड कारण क्या था, नाना साहब की पेंशन रुक गई थी। देखो इसमें क्या हुआ था कि जो पेशवा थे, मराठा पेशवाओं को पहले क्या होता पेंशनर बना दिया गया था, मराठा पेंशनर को पेंशनर बनाकर बिठूर भेज दिया गया था। उसके बाद इन्होंने कहा कि जो दत्तक पुत्र होगा उसकी पेंशन को रोक देंगे। तो नाना साहब क्या थे, दत्तक पुत्र थे, तो इसलिए नाना साहब की पेंशन को रोक दिया। भाई नाना साहब ने कहा पहले तो आपने हमें क्या कर दिया, हमारा साम्राज्य, मराठा साम्राज्य खत्म कर दिया, अब हमें पेंशन देते थे उस पेंशन को भी रोक लिया, तो इसलिए नाना साहब बहुत नाराज थे। इसीलिए नाना साहब कानपुर से क्या हुए थे, शामिल हुए थे।
अगला क्या, मुगल सम्राट के विरुद्ध अपमानजनक व्यवहार। अब कहा कि अब आप क्या क्या होंगे, बहादुर शाह से कहा कि अब आप लोग मुगल सम्राट नहीं कहलाओगे, अब आप क्या होगे, सिर्फ राजा कहलाओगे। और मुगल सम्राट से क्या कर दिया, लाल किला खाली करने को कहा। लाल किला में पहले क्या होता था, तो मुगल शासन का नियंत्रण रहता था। मुगल शासकों से क्या कर दिया, लाल किला खाली करवा दिया। इससे भी बहुत नाराज थे। इसके अलावा भू राजस्व की तीन व्यवस्थाएं लेके आए थे। कौन कौन सी व्यवस्था थी? स्थायी व्यवस्था, रैयतवाड़ी, महलवाड़ी व्यवस्था। इससे क्या हो रहा था, कृषकों के साथ साथ छोटे जमींदारों का भी शोषण हो रहा था। जिसे सूर्यास्त का नियम लेकर आए थे। सूर्यास्त के नियम में क्या था कि जैसे एक डेट फिक्स कर दी, अगर आपने इस डेट के सूर्यास्त तक आपने कर को नहीं जमा किया, जैसे जमींदारों को टैक्स जमा करना होता था तो आपकी जमींदारी को क्या कर देते थे, समाप्त कर देते थे। ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे जमींदारों के मन में भी अंग्रेजी सरकार के प्रति असंतोष का भाव था। इसके अलावा इनकी शासन व्यवस्था कैसी थी, ये भारतीयों के साथ अपमानजनक व्यवहार करते थे। दोषपूर्ण न्याय व्यवस्था थी, जैसे भारतीय और यूरोपीय सैनिकों में, भारतीय सैनिकों में चाहे जितनी योग्यता हो, सूबेदार से उच्च पदों पर भारतीय सैनिक को नियुक्त नहीं करते थे। इसके अलावा क्या होता था, भारतीय सैनिकों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करते थे। इसके साथ साथ क्या कर रहे थे, ईसाई मिशनरियों को प्रचार प्रसार जो कर रहे थे उनको बल दे रहे थे। इसके अलावा आपका डाकखाना अधिनियम आता है। डाकखाना अधिनियम के तहत पहले क्या होता था, जो सैनिक होते थे उन्हें फ्री पोस्ट, जो आपको लेटर भेजने की सुविधा उपलब्ध होती थी, इन्होंने उसको बंद कर दिया। इसके अलावा आपका सेना का एक्ट आता है। इन सब चीज़ों से क्या होता है, बहुत ज़्यादा लोगों के मन में असंतोष की भावना उत्पन्न हो रही थी। जैसे क्या होता है कि 1856 का क्या होता है, सर्विस एनालिसिस एक्ट आता है, सेना भर्ती अधिनियम आता है। तो उस टाइम पे हम भारतीयों के मन में एक भाव था कि समुद्र में क्या होता है, हम पैर नहीं रख सकते क्योंकि जल देवता होता है, अगर हमने अपने देवता के ऊपर पैर रखे तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। तो इसमें कहा गया कि 1856 का जो सेना भर्ती अधिनियम आया था, इसमें कहा गया कि अगर आवश्यकता पड़ेगी तो आपको समुद्र पार करके दूसरे देश जाना पड़ेगा। पहले हम समुद्र पार नहीं करते थे। समुद्र क्यों नहीं पार करते थे? क्योंकि हमें लगता था कि जल देवता होता है, अगर हमने अपने देवता के ऊपर पैर रख दिया तो हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। तो भारतीय सैनिक समुद्र पार करना नहीं चाहते थे। लेकिन 1856 के सेना भर्ती अधिनियम में कहा गया कि आवश्यकता पड़ेगी तो आपको दूसरे देश भी भेजा जा सकता है। इसी के साथ साथ क्या हुआ था, 1854 का डाकघर अधिनियम आया था। डाकघर अधिनियम से क्या हुआ था, निःशुल्क डाक सुविधा वापस ले ली गई थी। इसके अलावा भारतीय सैनिकों के पास योग्यता होने पर भी उन्हें सूबेदार से ऊंचे पदों पर नियुक्त नहीं किया जा सकता था। इसके अलावा आपको धार्मिक नियोक्ता का एक्ट आया था।
धार्मिक निर्योग्यता के एक्ट में क्या कहा गया था? देखिए, धार्मिक निर्योग्यता के एक्ट में कहा गया था, पहले क्या होता था कि जैसे किसी ने दूसरे धर्म को अपना लिया तो उसको उसके पैतृक संपत्ति से वंचित कर दिया जाता था। इसमें कहा गया कि जैसे किसी के बच्चे ने किसी दूसरे धर्म को अपना लिया तो पिता पैतृक संपत्ति से उनको वंचित नहीं कर सकता। इससे लोगों को लगा कि ये तो हमें ईसाई बना के रहेंगे। इसके अलावा जैसे 1829 में सती प्रथा का अंत किया। सती प्रथा उस टाइम पे हमारे भारतीय समाज की एक बहुत ही मतलब हमारे समाज में प्रचलित थी, तो हमें लगा कि तो हमारे धार्मिक भावनाओं का अंत कर रहे हैं। इसके अलावा विधवा पुनर्विवाह का एक्ट आया। उस टाइम पे भारतीय समाज में विधवाओं को पुनर्विवाह बहुत बड़ी बात मानी जाती थी। तो इससे लोगों को लगा कि अंग्रेजी सरकार क्या कर रही है, हमारे धर्म को नष्ट कर रही है, हमारे धार्मिक मामलों में बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप कर रही है। इन सब कारणों से क्या हुआ था, 1857 को विद्रोह प्रारंभ हो गया था। 1857 का विद्रोह सबसे पहले कहाँ पे होता है? पश्चिम बंगाल की बैरकपुर छावनी से 29 मार्च 1857 को मंगल पांडे ने विरोध कर दिया। अपने दो अधिकारी बांग और ह्यूसन की गोली मारकर हत्या कर दी। इसलिए 8 अप्रैल 1857 को मंगल पांडे को फांसी की सजा दे दी जाती है। 31 मई 1857 को विद्रोह की डेट को फिक्स किया जाता है, निर्धारित करते हैं कि हम विद्रोह 31 मई को स्टार्ट करेंगे। लेकिन हमारा विद्रोह क्या होता है, 10 मई 1857 को भी प्रारंभ हो जाता है। तो 1857 के विद्रोह के कारण क्या थे, इन सबको आज की क्लास में डिस्कस किया। बाकी के पॉइंट को हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। वीडियो कैसे लगा इसका फीडबैक दीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इतनी सारी चीज़ों को याद करिएगा और रिवाइज करिएगा। कोई दिक्कत कंफ्यूजन हो कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ सकते हैं। पीडीएफ आपको telegram channel में मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है।